हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सांभर मसाले बनाना बताऊँगी बिल्कुल आसान तरीके से। इसको बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि मोटी कढ़ाई रखेंगे गैस पे और फिर इसके बाद से उसमें हम आठ दस लाल मिर्च भून लेंगे। और फिर जब मिर्च भून जाए तो हम इसको एक बर्तन में निकाल के रख लेंगे। फिर साथ ही साथ में हम दो चम्मच के करीब चना दाल डाल के भून लेंगे। दाल को सूखा ही भूनना है बिना तेल के। फिर इसके बाद से जब हमारी चना दाल भून जाए तो उसको भी हम निकाल के साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। फिर इसके बाद से दो चम्मच के करीब हम उड़द दाल भून लेंगे। फिर जब दाल भून जाए तो फिर इसके बाद से हम दाल को भी निकाल के साइड में रख देंगे। और फिर साथ ही साथ में हम दो चम्मच के करीब कच्चा चावल भून लेंगे। और फिर जब चावल हमारा भून जाए तो चावल को भी हम निकाल के साइड में रख देंगे। फिर इसके बाद से दो चम्मच के करीब हम मेथी लेंगे। मेथी को भी हम अच्छे से भून लेंगे। और फिर जब मेथी में अच्छी सी खुशबू आने लगे तो फिर हम मेथी को भी निकाल लेंगे, साइड में रख देंगे एक साथ सारे मसालों के साथ। अब फिर इसके बाद से हम क्या करेंगे कि हम अब काली सरसों भूनेंगे। अगर काली सरसों नहीं है तो आप राई भी भून सकते हैं दो चम्मच के करीब। फिर राई जब हमारी भुन जाए तो फिर इसके बाद से हम राई को भी निकाल के रख देंगे। फ्रेंड्स, आप सांभर मसाले का रेसिपी ज़रूर अपने घर में ट्राई कीजिएगा, ये बिल्कुल मार्केट जैसा सांभर मसाला बनके रेडी होगा। फिर हम सारे मसालों को एक जगह एक साथ इकट्ठा करेंगे। फिर इसके बाद से हम चार चम्मच के करीब धनिया भून लेंगे। धनिया थोड़ा सा हमें ज़्यादा यूज करना है। फिर इसके बाद से जब धनिया में अच्छी सी खुशबू आने लगे तो फिर हम धनिया को भी निकाल के सारे मसालों के साथ हम रख देंगे। फिर इसके बाद से हम मसालों को इकट्ठा रख देंगे और मसालों को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि हम गरम-गरम मिक्सी में नहीं पीसेंगे। फिर इसके बाद से जब सारे हमारे मसाले ठंडे हो जाएँगे तो हम इनको इकट्ठा मिक्सी की जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। और फिर इसके बाद से हम गैस ऑफ कर देंगे और उसी कढ़ाई में हम कम से कम थो दस पंद्रह करी पत्ता डाल के भून लेंगे सूखा। और फिर इसके बाद से अब हम मिक्सी का जार ले लेंगे और मिक्सी की जार में हम सारे मसालों को डाल देंगे। और फिर इसके बाद से साथ ही साथ में हम करी पत्ता भी डाल देंगे और एक ही साथ हम इन मसालों को ग्राइंड करेंगे। अब फ्रेंड्स, ये बिल्कुल मार्केट जैसा सांभर मसाला बनके तैयार होगा और आप इसको जार में स्टोर करके रख भी सकते हैं काफ़ी लंबे समय तक। और ये मार्केट के मसाले से तो बहुत ही हेल्दी होता है क्योंकि ये घर पे बनेगा। आप सारे खड़े खड़े मसाले अपने घर पे रखा कीजिए और और कोई सा भी आप मसाला बना सकते हैं। फिर इसके बाद से हम मसालों को जब ग्राइंड कर जब हमारा पाउडर बन जाए तो फिर हम चेक कर लेंगे कि ये बिल्कुल बारीक हुआ है कि नहीं। अगर थोड़ा सा दरदरा है तो आप एक बार और मिक्सी चला दीजिए। फिर अब हम, अब हमारा सांभर मसाला बनके बिल्कुल रेडी है। तो अब इसमें हम दो चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डालने से कलर काफ़ी अच्छा आएगा और साथ ही साथ में हम एक चम्मच के करीब हींग डाल देंगे ताकि हींग से डाइजेशन सही होगा। और फिर हम इनको अच्छे से एक बार फिर ग्राइंड कर लेंगे ताकि सारे हल्दी पाउडर और हींग अच्छे से मिक्स हो जाए। अब आपका सांभर मसाला बिल्कुल बनके तैयार है। आप इस मसाले को ज़रूर से बनाइएगा और इस अपने घर में और रखिएगा और आप इसको बहुत दिनों तक आप इसको रख सकते हैं। बस आप इसको अच्छे से जार में स्टोर करके रख लीजिएगा। अब आपका सांभर मसाला बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, आपको सांभर मसाले की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। और आप एयर टाइट जार में आप इसको स्टोर कर लीजिएगा, नहीं तो आप कांच के जार में भी आप इसको स्टोर कर सकते हैं और आप इसको सूखे जगह पे या फ्रिज में भी रख सकते हैं, क्योंकि फ्रिज में मसाले जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। फिर इसके बाद से अब आपका बिल्कुल मार्केट जैसा मसाला बनके तैयार है। तो आप अपने घर में ज़रूर से बताइएगा और मैं कोशिश करूँगी कि आपके सामने सारे मसालों की वीडियो की रेसिपी डाल सकूँ। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ।